Monica Astrology में आपको बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं Meen Lagna की और वार्षिक राशिफल की। देखिए, जब वार्षिक राशिफल की बात होती है तो जो लंबे अंतराल के लिए ग्रह बदलते हैं उस पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है, यानी कि शनि, राहु, केतु और गुरु, ये चार प्लेनेट ऐसे हैं कि जो लंबे समय के लिए बदलाव लेते हैं। मंगल, शुक्र, सूर्य, बुध, ये सब जो प्लेनेट है वो पंद्रह दिन, एक महीना, दो महीना इस प्रकार के अंतराल से बदलाव लेते हैं, जो हम मंथली राशिफल में देख सकते हैं। मगर जब पूरे वर्ष की बात की जाती है तो मुख्य रूप से जो ये प्लेनेट जो लंबे अंतराल के लिए एक ही जगह पर स्थित रहते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पर हम मुख्य रूप से ये चार ग्रहों की चर्चा करेंगे और पूरे वर्ष में किस प्रकार की परिस्थिति है ये जानने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट मई 2024 यानी कि 1 मई 2024 को वृषभ राशि में गुरु का प्रवेश होगा। 9 अक्टूबर से 4 फरवरी तक 119 दिन तक गुरु का वक्री भ्रमण रहेगा। शनि कुंभ राशि के अंदर ही रहेंगे। 30 जून से 15 नवंबर तक वो वक्र अवस्था में आएंगे एक सौ उनचालीस दिन के लिए, 139 डेज के लिए। राहु Meen Rashi में रहेंगे और केतु कन्या राशि के अंदर स्थित रहेंगे। देखिए, यहाँ पर मुझे लगता है कि जब Meen Lagna की बात की जाए तो लग्न के अंदर राहु स्थित रहेगा पूरे ही वर्ष, और लग्नेश आपका गुरु है, इस वजह से लग्नेश का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है आपके लिए, गुरु का सबसे ज्यादा महत्व है। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं गुरु की। गुरु शुरू के चार महीने तक आपके द्वितीय भाव में स्थित है, तो लग्नेश का द्वितीय भाव में जाना और द्वितीय स्थान में गुरु एक तरह से मार्गी भी है, तो ये सेविंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है। फैमिली में कोई भी प्रकार के अगर कोई भी डिस्प्यूट थे या डिस्टर्बेंसेस थे उसमें एक कॉम्प्रोमाइजिंग अप्रोच आ पाएगा, यानी कि आप व्यवस्थित रूप से निर्णय ले पाएंगे, फैमिली के कोई भी प्रकार के विवाद को सही से आप रिजॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पर एक चीज जरूर कहूंगी कि यहाँ गुरु का अपने आप में होना एक वाणी को काफी हद तक, कहते हैं ना कि जो भी वाणी संबंधित कार्य करते हैं, यानी कि जो टीचर्स हैं, जो मोटिवेशनल लीडर्स हैं, या कहीं पर भी आपको परिस्थितियों को संभालने की परिस्थिति है, कहीं पर भी आपको बोलना है, तो ये गुरु आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट करेगा। आपकी वाणी को बहुत ही आ, कहते हैं ना कि प्रिसाइज रखेगा, बहुत ही व्यवस्थित रूप से आप लोगों को अपनी बात को समझा पाएंगे।
ये चीज जरूर कहूंगी कि द्वितीय भाव के अंदर जब लग्नेश है तो ये इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही फायदेकारक परिस्थिति है। आपकी सेविंग्स के अंदर बढ़ोतरी होगी, आपकी सेविंग्स को सही डायरेक्शन प्राप्त हो पाएगा। तो यहाँ पर गुरु की एक दृष्टि पड़ती है आपके सिक्स्थ हाउस पे, द्वितीय दृष्टि आपके अष्टम भाव पे है, तृतीय दृष्टि आपके दशम भाव पे है। तो ये तीनों ही दृष्टि का क्या अर्थ है? तो देखिए, शुरू के चार महीने की बात कर रहे हैं हम, अप्रैल तक की परिस्थिति में गुरु कोई भी प्रकार की आप लोन लेना चाहते हैं तो वहां पर लोन दिलवाने में शुरू के चार महीने बहुत सक्षम हैं। शत्रु आप पर हावी नहीं हो पाएंगे, कोई भी प्रकार का डिस्प्यूट है या झगड़ा है, क्लैश है, उसको आप रिजॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पर अगर कोई भी प्रकार की हेल्थ प्रॉब्लम है तो गुरु के द्वारा शुरू के चार महीने बहुत ही फायदेकारक हैं। जहां पर स्वास्थ्य के अंदर मुझे लगता है कि अगर कोई भी प्रकार का प्रॉब्लम चल रहा है, बोन से कनेक्टेड कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे हैं या कोई भी प्रकार का हेल्थ इशू है, तो शुरू के चार महीने गुरु की दृष्टि की वजह से आपको सही डॉक्टर्स प्राप्त हो पाएंगे, सही डायरेक्शन प्राप्त हो पाएगा। अगर कोई भी मेडिसिन है या कोई भी दवाई आपकी चल रही है तो उसको सही रिजल्ट आपको मिलेंगे उसके आपके हेल्थ के अंदर। ये गुरु की दृष्टि की वजह से मैं एक चीज जरूर कहूंगी कि यहाँ पर जो भी लोग जॉब के अंदर कहते हैं ना कि प्रमोशन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो ये बहुत ही फायदेकारक परिस्थिति रहेगी आपके लिए कि जहां पर आप लोगों के साथ अच्छे से मिलजुल के काम कर पाएंगे। अगर कोई भी प्रकार का डिस्प्यूट भी था तो उसको किस तरह से समझे, क्योंकि मार्गी गुरु की दृष्टि है और ये बहुत ही फायदेकारक है। कोई भी प्रकार का लोन से रिलेटेड आप सोच रहे थे कि इसको लिया जाए ना लिया जाए, तो शुरू के चार महीने में ये अवस्था बहुत फायदेकारक है। गुरु की एक दृष्टि अष्टम भाव पे पड़ती है तो जो भी रिसर्च ओरिएंटेड कोर्स है उसमें आपको काफी अच्छी सफलता प्राप्त होगी। आध्यात्मिक चिंतन के अंदर बहुत बढ़ोतरी है और मुझे लगता है कि यहाँ पर जो गुरु की दृष्टि पड़ती है वो आपको स्पिरिचुअली काफी एक्टिव करेगी। यहाँ आप आ, कहते हैं ना कि मंत्र साधना में आपका इंटरेस्ट बढ़ता है। अगर इन लॉस के साथ भी रिलेशंस खराब थे तो अब यहाँ शुरू चार महीने, शुरू के जो चार महीने का जो समय है वो आपको बेटरमेंट की तरफ लेकर जाएगा, आप चीजों को सुधारने की प्रक्रिया की तरफ आगे बढ़ेंगे। गुरु की एक दृष्टि दशम भाव पे पड़ती है तो ये चार महीने मुझे लगता है कि प्रमोशंस के लिए बहुत अच्छे हैं। करियर में आपका बहुत ही जो माइंड है वो तेज चलेगा। आप कोई भी प्रकार का जॉबलेस परिस्थिति में है तो आपको जॉब मिलने की संभावना शुरू के चार महीने में बहुत ज्यादा है। यानी कि आप सोच रहे थे कि कोई डिपार्टमेंटल चेंज हो या आपके कोई भी सुपीरियर्स के साथ आप किस प्रकार से आगे बढ़ा जाए, तो यहाँ गुरु का पूर्ण रूप से सपोर्ट है। और मुझे लगता है ये मार्गी गुरु है तो अब आपके जो भी कार्य अटके हुए हैं वो शुरू के चार महीने में करियर ओरिएंटेड जो चीजें हैं, जो कार्यस्थल से रिलेटेड, जो लोग जॉबलेस हैं, जो जॉब में परिवर्तन करना चाहते हैं, तो शुरू के चार महीने गुरु का पूर्ण रूप से सपोर्ट बना हुआ है। अब गुरु का परिवर्तन होगा एक मई को और गुरु आएंगे आपके तृतीय स्थान में, और यहाँ पर ये है पराक्रम का भाव और यहां से परिस्थितियां बदलना शुरू होगी। यहाँ मुझे लगता है कोई भी नए कार्य की शुरुआत के लिए बहुत अच्छा समय है। जॉब में अगर ट्रांसफर्स की बात की जाए तो उनको एक्सेप्ट किया जा सकता है और मुझे लगता है ट्रांसफर की पोजीशन बनती है तो वो आपके लिए फायदेकारक रहेगी। आपका कम्युनिकेशन काफी स्ट्रांग होगा, लोगों के साथ आपके कॉन्टैक्ट्स बहुत ज्यादा बढ़ेंगे और मुझे लगता है ये पराक्रम में बहुत हद तक वृद्धि करेगा। ये शुक्र का घर है और उसमें गुरु का आना ये टीचिंग स्किल्स को काफी बढ़ाता है। आपका वाणी जो होगा वो लोगों को बहुत कुछ सिखाने की प्रक्रिया की तरफ आपको लेकर जाएगा। तो मुझे लगता है एक बहुत ही फायदेकारक परिस्थिति रहेगी। भाई बहनों के साथ आपके संबंधों में थोड़ा सा आपको संयम बना के रखना पड़ेगा, बहुत बड़े विवाद में पड़ने से बचना है। और ये लग्नेश होकर आपके तृतीय स्थान में है तो आपके अंदर जैसे ही मई महीना आता है ये एक गजब के साहस में वृद्धि करवाता है, बहुत साहसिक बनाता है व्यक्ति को, बहुत पराक्रमी बनाता है। कोई भी बड़े-बड़े वेंचर्स करने हैं, बहुत बड़े-बड़े आपको कोई करेजियस एक्टिविटीज है, कहीं पर आप कोई भी असेंबली में जाकर आपको कहीं पे भी बोलना है, यहाँ कोई भी प्रकार का आपका मीटिंग है या कहीं पर आपको लोगों के बीच में मार्केटिंग के अंदर है, तो बहुत मददकारक परिस्थिति है ये। कम्युनिकेशन काफी स्ट्रांग होता मुझे नजर, नजर आता है और कोई भी इन्वेस्टमेंट करेंगे या कोई भी प्रकार का नए कार्य की शुरुआत के लिए ये समय बेहतर कहूंगी मैं। यहाँ पर एक चीज है कि वो दशम भाव का स्वामी होकर भी आपके तृतीय स्थान में है, तो कार्यस्थल से रिलेटेड पराक्रम करवाएगा, ये जॉब में परिवर्तन करवाएगा या आपके स्थान में परिवर्तन करवाता है। यहाँ पर ट्रैवलिंग बहुत बढ़ता हुआ मुझे नजर आता है, आपको ट्रैवलिंग करने का मौका मिलेगा, पर ये ट्रैवलिंग करियर से रिलेटेड होगा, आपके काम से रिलेटेड होगा। जो भी टूरिज्म का काम करते हैं उनके लिए भी बहुत फायदेकारक परिस्थिति है। मेडिसिन के छात्रों के लिए, मेडिसिन के जो भी आ, मतलब जुड़े हुए लोग हैं मेडिसिन क्षेत्र के साथ, उन लोगों के लिए बहुत फायदेकारक परिस्थिति है ये। गुरु की दृष्टि पूर्ण रूप से देखा जाए तो पहले आपके सप्तम भाव पर पड़ती है।
तो जो भी लोग मैरिज करना चाहते हैं या मैरिड लाइफ की तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं तो उनकी संभावनाएं अप्रैल के बाद बहुत ज्यादा है, यानी कि फर्स्ट मई से जो भी अनमैरिड है उनको मैरिज की तरफ ये गुरु लेकर जाएगा, आपके लिए योग्य पात्र आपके सामने आएगा और आप उस तरफ पर आगे बढ़ेंगे, यानी कि विवाह का योग बनना शुरू होता है। तो इस प्रकार की प्रक्रिया के लिए एक अच्छा समय है। यहाँ एक चीज जरूर कहूंगी मैं, पार्टनर का सिलेक्शन करते वक्त जल्दबाजी करने से आपको बचना चाहिए। यहाँ पर एक चीज है कि गुरु की दृष्टि की वजह से बिजनेस में काफी बढ़ोतरी है, आपके कॉन्टैक्ट्स में बहुत बढ़ोतरी है। आ, यहाँ पर पार्टनरशिप को लेकर आपके पास बहुत से एक कहते हैं ना ऑफर्स आएंगे, वो मुझे लगता है पार्टनरशिप बहुत सोच समझ के कीजिएगा। यहाँ पर हम दूसरी चर्चा ये भी करते हैं कि केतु भी यहाँ पर स्थित है, तो पार्टनरशिप में डॉक्यूमेंटेशन बहुत सही होना चाहिए तो ही आगे बढ़ा जा सकता है। बाकी जो भी खुद के बल पर कार्य किया जाता है, यानी कि आप खुद जो भी कार्य करते हैं सेल्फ मोटिवेट होकर, तो वहां पर आपको बहुत बड़ी सफलताएं प्राप्त होगी। बिजनेस में बढ़ोतरी होगी, आपके लोगों से व्यवहार में वृद्धि होगी। गुरु की एक दृष्टि आपके नवम भाव में पड़ती है, तो नवम भाव यानी कि एक आध्यात्मिक चिंतन में काफी वृद्धि है। स्पिरिचुअल यात्राओं के लिए एक बहुत अच्छा समय है, गुरु की प्राप्ति के लिए एक बहुत अच्छा समय रहेगा। यहाँ एक चीज जरूर कहूंगी मैं कि गुरु की दृष्टि की वजह से जो भी लोग मास्टर्स करना चाहते हैं मेडिसिन में, यानी कि मेडिसिन में या IT क्षेत्र में अगर आप मास्टर्स करना चाहते हैं, तो फर्स्ट मई से आपके लिए जो भी एजुकेशन के अंदर आप हायर लेवल की डिग्री की तरफ जाना चाहते हैं, तो मुझे लगता है ये समय बहुत अच्छा है, आपके अंदर एक डेवलपमेंट काफी बढ़ेगा और ये कोर्स के लिए आप आगे बढ़ सकते हैं, इसमें ये समय बहुत फेवरेबल है। गुरु की एक दृष्टि ग्यारहवें स्थान पे पड़ती है, ये एक ऐसी दृष्टि है जो आपके रुके हुए सारे ही लाभ यानी फाइनेंशियल गेन को आगे बढ़ाएगी। आपके लोगों के साथ कॉन्टैक्ट्स बढ़ेंगे क्योंकि ये आउटर वर्ल्ड के साथ आपको जोड़ते हैं। यहाँ पर गुरु के द्वारा मुझे लगता है फर्स्ट मई से आपके फाइनेंशियल इनकम में वृद्धि होगी, कॉन्टैक्ट्स में वृद्धि होगी, आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। जो भी लोग जॉब में सोच रहे थे कि इसमें कोई बहुत हायर लेवल के आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं, तो यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर परिवर्तन भी किया है आपने अप्रैल से, मतलब मई से पहले, तो अब फर्स्ट मई के बाद आपको फाइनेंशियली काफी अच्छा लाभ मिलेगा। लोगों के साथ जो कहते हैं ना कि जहां आपका कार्य अटक रहा है तो वो किसी के द्वारा आपको पूर्ण होके मिलेगा। यहाँ पर मुझे लगता है बहुत फायदेकारक परिस्थिति है, जो भी कार्य करते हैं उसमें सफलता का योग है। अब बात करते हैं हम राहु की, तो राहु लग्न के अंदर है। देखिए ये थोड़ा चिंता का विषय है कि जब राहु लग्न के अंदर है और केतु आपके सप्तम भाव में है, तो इस परिस्थिति के अंदर सबसे पहले राहु की चर्चा करते हैं। तो राहु लग्न के अंदर पूरे ही वर्ष रहने वाले हैं और ये व्यक्ति को जल्दबाजी के अंदर आगे बढ़ने की प्रक्रिया सिखाते हैं। यहाँ पर व्यक्ति बहुत मैनिपुलेटिव हो जाता है, यानी कि शॉर्टकट लेने की कोशिश करता है, षड्यंत्र करने की कोशिश करता है। तो षड्यंत्र करने से आपको बचना चाहिए। यहाँ पर बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर आगे बढ़िएगा। यहाँ कोई भी प्रकार का शॉर्टकट मत लीजिएगा, कहीं पर भी किसी भी व्यक्ति का लाभ लेने की कोशिश बहुत ही बुद्धिशाली बना देता है। जब लग्न में राहु होता है, व्यक्ति जरूरत से ज्यादा बुद्धि का प्रयोग करता है। देखिए, आध्यात्मिकता में बुद्धि का प्रयोग होता है। यहाँ पर स्पिरिचुअली भी काफी जो कहते हैं ना कि व्यक्ति सेल्फलेस होकर नहीं करता। यहाँ पर हर चीज में उसका फायदा कहाँ हो रहा है, इस चीज के ऊपर उसका पूर्ण रूप से ध्यान होता है, क्योंकि राहु कभी भी आ, कोई भी कार्य हम करते हैं तो बिना बुद्धि के नहीं करता। आपके अंदर एक डेवलपमेंट ऐसा होगा कि कैसे हम बिजनेस में आगे बढ़े, कहाँ पर किस व्यक्ति का उपयोग किया जाए, इस प्रकार की बुद्धि रहेगी आपकी कि जहां पर आपको कौन सी फील्ड में आगे बढ़ना। और देखिए, एक चीज जरूर कहूंगी, किसी के कहने पर इन्वेस्टमेंट नहीं करना, यानी कि आपकी जो चीज में एफिशिएंसी है, जो चीज में आपकी मास्टरी है, उसी को पकड़ के चलना है। कोई भी ऐसा निर्णय नहीं लेना कि जिस फील्ड में आपका कोई ज्ञान नहीं है, सिर्फ किसी के कहने पर कि इसमें इन्वेस्टमेंट करने से आपको बहुत फायदा होगा, जॉब में से बिजनेस में चले जाना, इस तरह के निर्णय मत लीजिएगा। जो आपका स्किल है उसी के ऊपर पकड़ के चलना है। कोई भी काल्पनिक इन्वेस्टमेंट या काल्पनिक बिजनेस की तरफ नहीं जाना। यानी कि हमारी कल्पना है कि हम इसमें आगे बढ़ जाएंगे, पर इस प्रकार की प्रक्रिया से आपको दूर रहना है। अगर आप अपने जो मास्टर किया हुआ है, जिस चीज में आपकी स्किल है, जिसमें आपको अनुभव है, उस चीज को पकड़ के अगर आप आगे बढ़ते हैं तो ये राहु आपको बहुत बुद्धि से कौन से करियर की तरफ आगे बढ़ना, कैसे किस व्यक्ति के साथ काम करना, ये आपको सिखाएगा। और अगर आप राहु के माया में फंस जाते हैं, यानी कि आप जहां पर आपका अनुभव नहीं है उस चीज में अगर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो वहां पर आपको नुकसान होगा। तो ये चीज आप जरूर ध्यान रखिएगा कि जॉब में है और अच्छा कर रहे हैं, बहुत अच्छे लेवल पे है, तो बहुत ध्यान रखकर निर्णय लीजिएगा, तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर राहु की एक दृष्टि पड़ती है आपके पंचम भाव पर, एक दृष्टि सप्तम भाव पर और एक दृष्टि नवम भाव पर।
तो पंचम भाव पे पढ़ने पर एक चीज जरूर कहूंगी कि मेडिकल के छात्रों के लिए एक बहुत ही अच्छा समय है, टीचिंग वाले छात्रों के लिए बहुत अच्छा समय है, और सबसे अच्छी चीज है कि जो लॉ के स्टूडेंट है उनके लिए भी बहुत अच्छा समय कहूंगी मैं। बाकी कोई भी स्टूडेंट है अगर सही कोर्स में है, यानी कि आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं और आपको लगता है कि आपको कोई म्यूजिक की तरफ जाना चाहिए, डांस की तरफ जाना, इस तरह के डिसीजंस को अवॉइड कीजिएगा। जो पढ़ाई कर रहे हैं उसे कंप्लीट कीजिएगा, उसको बीच में से छोड़ने की प्रक्रिया को आप नहीं अपनाना, यानी कि भटकाव देता है ये राहु। राहु अगर सही ट्रैक पर रहे तो आपको बहुत मदद करेगा। अगर आपने ऐसे निर्णय लिए जो स्टूडेंट लाइफ के लिए सही नहीं है तो वो आपके लिए नुकसानकारक है। यहाँ पर राहु की दृष्टि की वजह से कहूंगी कि ये व्यक्ति को लव रिलेशनशिप में आ, काफी हद तक धोखा मिलता है और यहाँ व्यक्ति खुद धोखे देने की प्रक्रिया में भी आ, सक्षम है। यानी कि अगर कोई भी रिलेशनशिप आपका कहीं पर भी डेवलप होता है, एज अ स्टूडेंट भी आपको रिलेशनशिप में डालकर आपके स्टूडेंट लाइफ को ये खराब करता है। तो ये इस प्रकार के कोई भी रिलेशनशिप में आपको पड़ना नहीं चाहिए, स्पेशली क्योंकि वो रिलेशनशिप से आपको कुछ प्राप्त नहीं होगा। यहाँ जनरली मैंने देखा है कि ये लव रिलेशनशिप में, मल्टीपल रिलेशनशिप में काफी इंटरेस्ट लेता है राहु। आपके अंदर इस प्रकार की प्रक्रिया रहेगी कि आप कहीं पर भी रिलेशनशिप में पड़े, इवन आप स्टूडेंट नहीं हैं, तो जो भी लोग उस एज पर है कि जहां पर रिलेशनशिप डेवलप होती है, तो देखिएगा, ध्यान रखिएगा। मुझे लगता है कि जो भी रिलेशनशिप होगी या जो भी पर्सन होगा वो काफी फेक होगा और आप भी एक से ज्यादा रिलेशनशिप में शायद बिलीव करना शुरू कर दे। तो इस प्रकार की प्रक्रिया में सिर्फ और सिर्फ आपका नुकसान होगा। किसी को भी आप पैसे देते हैं रिलेशनशिप में या एक दूसरे से पैसे की लेन देन करते हैं तो वहां पर आपके साथ धोखा होने की संभावनाएं बनती है। पंचम भाव पर ये राहु की दृष्टि शेयर मार्केट के अंदर देखिए, एक बहुत सोच समझ के आगे बढ़ना है। शेयर मार्केट में नुकसान होने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है। जो भी संतान है, संतानों से रिलेटेड आपको स्ट्रेस डेफिनेटली रहेगा। यहाँ जो भी संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उनको मैं उन महिलाओं के लिए कहूंगी कि ये पूरे ही वर्ष अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा। मुझे लगता है ब्लड प्रेशर से कनेक्टेड प्रॉब्लम्स, और यहाँ पर जनरली जब भी लग्न के अंदर राहु है तो वो स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं देता है। मतलब छोटी छोटी चीजें आपको परेशान करती है स्वास्थ्य संबंधित, और ये मानसिक परेशानियां ज्यादा देता है व्यक्ति को। बहुत ज्यादा इंटेंस थिंकिंग की, मतलब एक समय पर वो दस चीजें एक साथ सोचता है, इस प्रकार की संभावनाएं बनती है। इससे मानसिक रोग डेवलप होता है।
यहाँ पर राहु की दृष्टि सप्तम भाव पे भी पड़ती है और सातवें घर में केतु ऑलरेडी स्थित है। यहाँ राहु की दृष्टि की वजह से देखिए एक चीज जरूर कहूंगी कि फर्स्ट मई से मैरिज की संभावनाएं बहुत अच्छी बनती है। जो भी लोग आ, शादी करना चाहते हैं, विवाह का योग बनता है, मगर केतु यहाँ पर स्थित है तो बहुत सोच समझ के आगे बढ़िएगा। देखिए अभी हम राहु की चर्चा कर रहे हैं तो राहु का दृष्टि संबंध यहाँ पर बना हुआ है, तो कोई भी रिलेशनशिप में जल्दबाजी में आगे नहीं बढ़ना है। यानी कि अगर पढ़ते भी हैं तो आप स्पेशली कहा जाए कि फर्स्ट मई के बाद कोई भी निर्णय लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, जहां पर आपके संबंधों में आ, आगे बढ़ा जा सकता है, मगर बहुत सोच समझ के, जहां बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है। क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ जो भी रिलेशनशिप बनती है शुरू के चार महीने स्पेशली, जहां पर गुरु का कोई दृष्टि संबंध सप्तम भाव पे नहीं है, तो वहां जल्दबाजी मत कीजिएगा शादी के अंदर। वहां आपको सोच समझ के आगे बढ़ना है। जो भी लव मैरिज की तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं उन लोगों को मुझे लगता है कि किसी भी प्रकार की जल्दबाजी करने से आपको बचना चाहिए। यहाँ पर अगर निर्णय लेना ही है तो फर्स्ट मई के बाद लीजिएगा तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा। पार्टनरशिप के लिए मुझे लगता है योग्य समय नहीं है, पार्टनरशिप को कंप्लीटली आप अवॉइड कीजिएगा। राहु की दृष्टि नवम भाव के अंदर है तो जो भी लोग मेडिकल में मास्टर्स करना चाहते हैं, जो भी स्टूडेंट मास्टर लेवल के कोर्स करना चाहते हैं और स्पेशली IT क्षेत्र के अंदर या लॉ डिपार्टमेंट के अंदर या जज का कोई एग्जाम देना चाहते हैं, तो वहां पर राहु करियर ओरिएंटेड बहुत बनाता है। यानी कि मुझे लगता है कि ये राहु आपको इतना ज्यादा दिमाग में आ, कहते हैं ना कि करियर के प्रति ये बहुत ज्यादा मेहनत करवाता है आपको आगे बढ़ाने के। जो लोग बहुत समय से बैठे हैं उनको ये बुद्धि प्रदान करेगा कि किस प्रकार से आगे बढ़ा जाए, कहाँ पे किस क्षेत्र में आगे बढ़ा जाए, और आपको एक सेकंड के लिए भी बैठने नहीं देगा। यानी कि जो वो जिस दिशा में भी लेकर जाएगा वो आपके लिए करियर में बहुत बड़ी सफलताएं लेकर आता है। ये गोल ओरिएंटेड बनाता है। कभी भी व्यक्ति को बिना गोल के कार्य करने के लिए ये नहीं आ, समय देता। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको एजुकेशन में काफी अच्छा लाभ है, फॉरेन एजुकेशन के अंदर भी आपके काफी अच्छी बढ़ोतरी होगी और मुझे लगता है एक फायदेकारक परिस्थिति है ये। केतु की बात करें, केतु सप्तम भाव में है तो जो ऑलरेडी मैरिड लोग हैं, जो शादीशुदा है, उनको गृहस्थ जीवन में शुरू के चार महीने जहां पर फर्स्ट जनवरी से लेकर थर्टी अप्रैल तक, यानी कि चार महीने का जो समय है, ये आपके लिए थोड़ा सा स्ट्रेसफुल रहेगा। यहाँ पर मुझे लगता है गृहस्थ जीवन को संभालने की बहुत ज्यादा जरूरत है, यानी कि आप जो भी निर्णय लेते हैं जल्दबाजी में मत लीजिए। गृहस्थ जीवन में क्लैशेस हो सकते हैं जहां पर लड़ाई झगड़े की प्रक्रिया हो, मगर जैसे ही गुरु की दृष्टि यहाँ पर आएगी तो फर्स्ट मई के बाद परिस्थितियां बेहतर होगी। अगर कोई भी विवाद थे तो विवाद में से आप बाहर आ पाएंगे, विवाद को रिजॉल्व कर पाएंगे। यहाँ शनि की बात करते हैं। शनि ट्वेल्थ हाउस में है, वो आपका लाभ स्थान का स्वामी बन के बारहवें घर के अंदर है। तो ये एक ऐसी प्रक्रिया है कि जहां पर मुझे लगता है कि थर्टी जून से पंद्रह नवंबर तक, यानी कि तीस जून से पंद्रह नवंबर तक की जो परिस्थिति है तो वो वक्री अवस्था का शनि है और शनि की दृष्टि आपके द्वितीय स्थान पर है, आपके छठे घर के ऊपर है और एक आपके नवम भाव पर है। तो ये तीन दृष्टियों की भी चर्चा करते हैं। बारहवें घर के अंदर जो शनि है विदेश के कार्यों के लिए बहुत सक्षम है। जो भी लोग लॉ डिपार्टमेंट में है उनके लिए बहुत अच्छा है, IT क्षेत्र के स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा है, विदेश के यात्राओं के लिए भी एक अच्छा समय है, विदेश के कार्यों के लिए बहुत अच्छा समय है। आप बिजनेस करना चाहते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी के साथ कार्य करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय कहूंगी मैं। और स्पेशली 30 तारीख से 15 तारीख तक का जो समय है, यानी कि 30 जून से 15 नवंबर का समय जो ट्वेल्थ हाउस का वक्री शनि होगा, तो ये आपके लिए फॉरेन अपॉर्चुनिटीज बढ़ाएगा। जो भी विदेश जाना चाहते हैं, आपकी महादशा अंतरदशा बहुत इंपॉर्टेंट है, मगर जन्म कुंडली की महादशा और अंतरदशा के हिसाब से कार्य होगा। मगर शनि के बारहवें घर में होने पर आपको विदेश के कार्यों में बहुत अच्छी सफलताएं मिलती है। द्वितीय भाव पर दृष्टि है तो उससे आपकी सेविंग्स में बढ़ोतरी होगी, लॉन्ग टर्म सेविंग्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे आप। यहाँ पर शनि की दृष्टि जो सिक्स्थ हाउस के ऊपर है तो जो भी लोन की प्राप्ति होगी वो लॉन्ग टर्म होगी, लंबे समय के लिए जो भी लोन की प्राप्ति है, यानी कि होम लोन की तरफ अगर आप जाना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए फेवरेबल है। यानी कि जो भी लोग बिजनेस में भी इन्वेस्ट करेंगे, जो भी लोन लेंगे वो लंबे समय के लिए होगा। ये पूरे ही साल में जो भी लोन लेते हैं वो लंबे अंतराल के लिए होगा, इन्वेस्टमेंट भी होगा तो लंबे अंतराल के लिए होगा। और यहाँ पर यही चीज है कि जो भी जॉब करते हैं वहां आपको काफी एफिशिएंसी की तरफ ये लेकर जाएगा, शत्रुओं को परास्त करेगा। एक चीज जरूर कहूंगी कि यहाँ आध्यात्मिक चिंतन के अंदर भी काफी बढ़ोतरी है, आपके लिए अपॉर्चुनिटीज ये शनि के द्वारा प्राप्त होती है। पर एक चीज जरूर कहूंगी कि लीगल मैटर की बात की जाए, अगर कोई भी आप कोर्ट केस में फंसे हुए हैं तो यहाँ पर देखिए आपका खुद के जन्म कुंडली भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मगर मुझे लगता है कि 30 जून से 15 नवंबर का समय थोड़ा कठिन रहेगा। अगर आप कोई भी प्रकार के डाइवोर्स केस के अंदर फंसे हुए हैं या कोई भी प्रकार का कोर्ट केस चल रहा है आपके ऊपर, तो 30 जून से 15 नवंबर का समय थोड़ा सा मुझे लगता है स्ट्रेसफुल रहेगा। वहां पर आप बहुत संयम बना के रखिएगा अपनी वाणी के ऊपर। और लग्न के अंदर जो राहु है वो व्यक्ति को काफी मतलब ब्लंट बना देता है, बोलने में वो बहुत ज्यादा मतलब कहते हैं ना कि प्रिसाइज नहीं हो पाता, कभी-कभी वो वाणी का दुरुपयोग करता है। तो अपनी वाणी को संयम में रख के कार्य कीजिएगा। और मुझे लगता है कि जो भी लोग कोर्ट केस में फंसे हुए हैं उसके पीछे मुझे लगता है कुछ खर्च होता हुआ मुझे नजर आता है। ट्वेल्थ हाउस का शनि है तो मुझे लगता है वहां पर थोड़ी सी पीड़ाकारी परिस्थिति है। ये बोन से कनेक्टेड प्रॉब्लम्स डेफिनेटली ये देता है। अगर कोई भी प्रकार की हेल्थ इशू है, बोन से कनेक्टेड है, तो वहां पर आपको ध्यान रखने की जरूरत रहेगी। जो भी परिस्थिति है मैंने आपके सामने रख दी है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। देखिए एक चीज जरूर कहूंगी कि गुरु की भी वक्री अवस्था है जो 9 अक्टूबर से 4 फरवरी तक है, और वक्री गुरु आपके लिए एक फायदेकारक परिस्थिति लेकर आएगा। कुछ चीजों में डीलेज हो सकता है, मगर मुझे लगता है कि अपॉर्चुनिटीज और स्थान परिवर्तन की संभावनाएं वहां पर बढ़ जाती है। सबसे श्रेष्ठ रहेगा कि आप Meen Lagna के हैं तो आपको पीपल को जल अर्पित करना बहुत अच्छा है, और गुरुवार को विष्णु सहस्त्र का पाठ कीजिएगा तो आपके लिए बहुत फेवरेबल परिस्थिति रहेगी और गुरु का पूर्ण रूप से सपोर्ट आपको ज्यादा से ज्यादा प्राप्त होगा। जो भी परिस्थिति है उसमें आपको फायदा कैसे उठाना है, पूरे वर्ष को कैसे बेहतर बनाना है, मैंने आपको बता दिया है। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल आईडी दिया हुआ है, astrologymonica@gmail.com, आप उस पर मेल कर सकते हैं। मैं आपको पूरी ही जानकारी प्रदान करूंगी कि कैसे मुझसे कांटेक्ट किया जाए और कैसे मुझसे कंसल्टेशन लिया जाए। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।